हेलो दोस्तों, वेलकम टो अवर चैनल सोशल लाइफ, आप देख रहे हमारे चैनल की सेरीज चोनार बंगला और आज के एपिसोड में हम बात करने वाले स्पेशल एकनॉमिक जोन्स के बारे में हैं दोस्तों, कंट्री की एकनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, FDI को बूस्ट करने के लिए और ओवरॉल कनेक्टिविटी इंक्रीस करने के लिए, बंगलादेश की गवर्मेंट ने अक्टोबर 2010 में एक आक्ट पास किया, जिसे बंगलादेश एकनॉमिक जोन आक्ट कहते है और एक पब्लिक लिमिटेट कंपनी बनाई, जिसे बंगलादेश एकनॉमिक जोन आथारिटी के थे है, इस कंपनी का काम ये था कि बंगलादेश में स्पेशल एकनॉमिक जोन बनाना, दोस्तों ये स्पेशल एकनॉमिक जोन बिजनेस फ्रेंडली हो गये, और जो भी कंपन सो special economic zone complete करना चाहती है और उससे 10 million से जादा jobs की rate करना चाहती है दोस्तों इसके अलावा target ये भी है कि 2030 तक high income country बनना और 2040 तक developed country बनना अभी दोस्तों इन special economic zones में industrial parks बनेंगे या IT parks बनेंगे या फिर tourism parks बनाई जाएंगे चार अलग category के special economic zones बनाई जा रहे है पहला है public economic zone दूसरा है private economic zone तीसरा है PPP economic zone और fourth है government to government economic zone ये तीन तो आपको पता ही है अब बात करते है fourth की दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि दूसरी country की जो government होती है उनके साथ agreement कर लिया जाता है और एक economic park जो हता है उनको टयार करके दे दिया जाता है फिर उस country की जो companies है वो यहाँ पर आके invest करती है अभी ऐसा बंगलादेश ने इंडिया के साथ किया है तो इंडिया का special economic zone वहाँ बनाय जा रहा है इसके साथ चाइना का भी special economic zone बन रहा है एक्शली दो चाइना के बन रहा है और अभी आप पूछ सकते हो यह सब तो ठीक है progress कितना हुआ है तो आये progress की बात करते हैं दोस्तों जो 100 special economic zone बनाय जा रहे है उसमें से 20 economic zone private company के हैं और इसमें से दोस्तों 2019 तक 11 economic zone complete हो चुके हैं और यह operational है कुछ नाम आपको बता दो मेगना economic zone अमान economic zone अब्दुल मुनी special economic zone यह complete हो चुके हैं इसके अलावा east west economic zone और mongla economic zone यह भी complete हो चुका है अभी दोस्तों 13 special economic zone अंडर construction हैं यह काफी बड़े हैं और PPP models में बनाई जा रहे हैं आपको वदादू इसमें से दो flagship project हैं एक है मिरसराई special economic zone और दूसरा है महेश खाली economic zone जिसको महेश खाली economic zone भी एक्चोली बंगलादेश की पहली planned industrial city में बनाय जा रहा है जो कि है बंगा बंदू, शेक मुझीब, शिल्पानागर industrial city दोस्तों यह city 30,000 acres की land area पर बनाय जा रहा हैं काफी बड़ा land area यहां पर बंगलादेश की government ने जमा किया है और यह city बनने के बाद बंगलादेश के कि water waste availability है यानि जो rivers जाते है पास से वो water waste की availability यहां पर है दूसरा reason यह है दोस्तों कि 70 km की range में आपको airport और port दो भी मिल जाएंगे यानि एक से दो घंटे में जो भी goods यहां पर टैयार हो रहे है वो airport में या river port में पहुंच जाएंगे और दोस्तों तीसरा reason यह है कि यहां पर cost of living कम है यानि जो भी company से आपर invest करेगे उनको कुछ हद तक बचत हो सकती है अभी दोस्तों total 15 billion dollars का investment आने वाले 10 साल में यहां पर देखने को मिल सकता है और इस city से करीब 15 लाग jobs create हो सकते है और जिस field में यहां पर jobs create होने वाले है वो है garments, agro products, leather industry, motor bike assembly industry और pharma वगेरा व जा रहा है, power plants को install किया जा रहा है, gas connections जो है दी जा रहे है, जो roads होते हैं उसको बनाई जा रही है, और जो plots होते हैं उनको पूरी तरीके से ready किया जा रहा है, सरकार का ऐसा दावा है कि 2021 December तक जो basic infrastructure हो पूरी तरीके से complete हो जाएगा, और complete होने के बाद यहां पर हम investments देख सक सकते हैं आने वाले कुछ सालों में, अब इसमें से दोस्तों सबसे जादा investment जो है एपिलोन स्टाइल करने वाली है, 150 million US dollars की, और इससे 4600 jobs create होंगे, इसके बाद जो है apparel gallery भी यहां पर 74 million US dollars invest कर रही है, और यह 9000 jobs जो है यहां पर create कर सकती है, अभी दोस्तों बात करते हैं दूसरे economic zone की, जो की है मोहेश खाली special economic zone, यह 3500 एकर में, कौक्स बजार में बनाया जा रहा है, दोस्तों यह अलग-अलग faces में divided है, और इसका face one complete हो चुका है, और land allotment भी की जा रही है, अभी दो companies को, एक है SPL Petrochemical Limited, दूसरी है SK Gas Korea, इनको lands allot कर दी गई है, 510 acres की land यहां पर allotment हुई है, और यह लोग यहां पर अपना refinery बनाने वाले है, और LPG terminal भी यहां पर बनेगा, तो दोस्तों जो पहला flagship economic zone था, वो चिताव कौंग में था, और दूसरा economic zone बनाया गया है, वो कौक्स बोजार में बनाया जा रहा है, तो यहां पर हम यह समझ सकते हैं कि बं इंगलादेश को अगर आगे बनना है, तो अपने जो दूसरी रीजन से, उनमें economic activity को बढ़ाना होगा, खर अब बात करते हैं दूसरे economic zone की, जो की है जमालपूर economic zone, दोस्तों यहां भी काम तेजी से हो रहा है, 3300 कोड़ रुपे यहां पर invest कर रही है, government और यह special economic zone बना रह था, फिर 2021 जून तक 73% complete हो चुका है, और ऐसा expected था कि December 2021 तक खतम होगा, लेकिन यह delay हो सकता है, और जून 2022 तक इसका जो basic infrastructure का काम है, वो पूरी तरीके से complete होकर, यह जो economic zone है, वो operational हो सकता है, और दोस्तों बंगलादेश economic zone development project भी under construction है, इस economic zone में अभी तक सरकार 2400 को रुप प्रोग्रेस basic infrastructure complete करने का, वो 60% complete हो चुका है, और 2021 दिसंबर तक इसका जो trunk infrastructure का progress है, वो complete हो जाएगा, फिर 2023 में दोस्तों यह economic zone operational हो सकता है, इसके अलावा Indian economic zone जो मीर सराई में बन रहा है, वो भी दोस्तों under construction है, इसके लिए line acquire कर ली गई है, और अभी physical progress पे काम हो रहा है June 2021 तक सिफ 4% progress complete होआ है, दोस्तों यह recently start होआ है, तो इसको बनने में और समय लग सकता है, दोस्तों इन economic zone को बनाने का खर्च 50 billion US dollars है, इसमें से कुछ पैसे सरकार invest कर रही है, तो कुछ पैसे दोस्तों दूसरे government से loan ले रही है, जैसे कि India होगा, चाइना होगा, जपान होग है, और आने वाले समय में दोस्तों इस economic zones के कारण, जो GDP growth उस पे भी positively impact हो सकता है, तो दोस्तों इन economic zones के बार में अगर आप और detail में समझना चाहते हो, तो हम इसका part 2 वीडियो भी बना सकते है, क्योंकि यह topic बहुत ही deep है, इसलिए हमने बस overview आपके सामने present किया, बस इस वी topic पर वीडियो देखना चाहते हो, वो भी comment में जरूर बताना, हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you